अस्सलाम वालेकुम। आज की जो हमारी स्लाइड है इसमें हम पढ़ने वाले हैं Pretreatment of Biomass. तो Pretreatment of Biomass क्या होती है? ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसके ज़रिए हम लिग्नोसेलुलोज Biomass जो होता है उसको हम सिंपलर फॉर्म में तब्दील करते हैं, ठीक है। यानी कि हमारे पास जो गिवन Biomass है उसको हमने सिंपलर फॉर्म में तब्दील करना है। सिंपलर फॉर्म में तब्दील क्यों करना है? ताकि उसके ऊपर एंजाइम्स इजीली एक्ट कर सकें, उसकी एंजाइम्स जो हैं वो उसकी हाइड्रोलिसिस कर सकें, ठीक है। तो इसलिए हमने जो हमारा होता है लिग्नोसेलुलोज Biomass उसको सिंपलर फॉर्म में तब्दील करना होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें जो होती है इसे हम क्या, इस प्रोसेस जो होता है ना, इस प्रोसेस को हम कहते हैं pretreatment of, Pretreatment of Biomass. तो हमारा जो लिग्नोसेलुलोज होता है वो क्या होता है? लिग्नोसेलुलोज जो होता है इसे हम प्लांट ड्राई मैटर भी कहते हैं, ठीक है। या फिर इसका दूसरा नाम आता है लिग्नोसेलुलोजिक Biomass. अब ये इसमें होता क्या है? इसमें होते हैं कार्बोहाइड्रेट पॉलीमर्स। कौन से है कार्बोहाइड्रेट पॉलीमर्स? हमारे सेलुलोज और हेमिसेलुलोज। और इसी तरह हमारे पास एक एरोमेटिक पॉलीमर भी होता है इसमें, यानी कि हमारे लिग्नोसेलुलोजिक मटेरियल में हमारे पास कार्बोहाइड्रेट पॉलीमर और एरोमेटिक पॉलीमर आएगा। जो एरोमेटिक पॉलीमर है वो कौन सा होता है? लिग्निन। और जो कार्बोहाइड्रेट पॉलीमर्स होते हैं वो कौन से होते हैं? सेलुलोज और हेमिसेलुलोज। तो अब देखिए कि हमारे पास जो बेसिकली प्लांट सेल होता है ना, um, प्लांट सेल हमारे पास यहाँ पे हमने प्लांट सेल दिखाया हुआ है, ठीक है। अभी जो प्लांट सेल है इसकी एक प्लांट सेल वॉल भी होती है, ठीक है। तो अभी जो प्लांट सेल वॉल है इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है? इसके अंदर माइक्रोफाइब्रिल्स प्रेजेंट होते हैं। और हमारे पास जो माइक्रोफाइब्रिल हैं, अब मैं आपको बताता हूँ, ये देखिए हमारे पास जो है ये माइक्रोफाइब्रिल्स हैं, ठीक है। अब माइक्रोफाइब्रिल्स जो होते हैं वो किससे मिलकर बनते हैं? हेमिसेलुलोज से मिलकर बनते हैं। और हेमिसेलुलोज है किससे बनके मिलकर बना होता है? पेंटोज और हेक्सोज से मिलकर बना हुआ होता है, ठीक है। और हमने कहा माइक्रोफाइब्रिल और किस चीज़ से मिलकर बनते हैं? लिग्निन से मिलकर बनते हैं। और लिग्निन आए किन किन चीज़ों का बना होता है? कोनिफराइल अल्कोहल, सिनापाइल अल्कोहल और कॉमराइल अल्कोहल से मिलकर बना होता है, ठीक है। ये इनके नेम्स लिखे हुए हैं। और इसके अलावा हमने बात की कि हमारे पास माइक्रोफाइब्रिल तीसरी चीज़ जो होती है इसमें सेलुलोज होती है, ठीक है। सेलुलोज किससे मिलकर बनता है? ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा था कि हमारे पास जो प्लांट सेल होता है उसकी जो प्लांट सेल वॉल होती है, प्लांट सेल वॉल के अंदर माइक्रोफाइब्रिल्स होते हैं और माइक्रोफाइब्रिल्स के अंदर हेमिसेलुलोज, लिग्निन और सेलुलोज मौजूद होते हैं। अब बात है कि हम Pretreatment का क्यों इस्तेमाल करते हैं। तो हम Pretreatment का इस्तेमाल इसलिए करते हैं टू ओवरकम रिकैल्सिट्रेंस। रिकैल्सिट्रेंस क्या होती है? Resistance of plant cell wall to deconstruction. यानी कि अब प्लांट सेल वॉल जो होती है उसने ज़ाहिर बात है आ, उसका बहुत एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर होता है, तो हमें उस स्ट्रक्चर को तोड़ने के लिए Pretreatment का इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है। अब हमें स्ट्रक्चर को तोड़ना क्यों है? ताकि हम इजीली पूरे जब देखें ना एक प्लांट सेल है उसकी जब सेल वॉल टूट गई तो अंदर वाले जो स्ट्रक्चर होंगे वो ईजिली अवेलेबल होंगे ताकि एंजाइम्स उनके ऊपर एक्ट कर सकें। तो सबसे पहला काम जो हमारा सबसे पहला बैरियर होता है वो होता है प्लांट सेल वॉल को तोड़ना। तो हमारा प्लांट सेल वॉल को तोड़ने के लिए जो प्रोसेस इस्तेमाल होता है उसे हम कहते हैं Pretreatment. अब हमने कहा रिकैल्सिट्रेंस होती क्यों है, ठीक है। रिकैल्सिट्रेंस क्या थी कि प्लांट सेल वॉल की टूटने के लिए रेजिस्टेंस, कि प्लांट सेल वॉल टूटना नहीं चाहती, ठीक है। अब कॉज ऑफ रिकैल्सिट्रेंस, रिकैल्सिट्रेंस क्यों होती है? रिकैल्सिट्रेंस इसलिए होती है क्योंकि जो हमारे पास सेलुलोज होता है वो बहुत हाईली क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है। सेल वॉल के अंदर सेलुलोज होता है जो बहुत हाईली क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है, जो कि लिग्निन और हेमिसेलुलोज के साथ कंप्लीटली एम्बेड होता है, जकड़ा हुआ होता है। यानी जो सेलुलोज है वो लिग्निन और हेमिसेलुलोज के साथ बिल्कुल जकड़ा हुआ होता है, जोर से पकड़ा गया होता है, जिसकी वजह से हमारे पास जो होता है एक बहुत स्ट्रॉन्ग सा स्ट्रक्चर बना होता है सेल वॉल का, और इसलिए इसे तोड़ना बड़ा मुश्किल काम होता है। ठीक है, अब हमने कहा कि अगर हम Pretreatment करते हैं, यानी कि कि अगर हम Pretreatment करते हैं तो हम शुगर यील्ड को इम्प्रूव कर सकते हैं। हम अगर जिस तरह यहाँ पे लिखा हो कि देखें, यानी कि हमारी जो Pretreatment है वो शुगर यील्ड को 90% इंप्रूव कर सकती है for biomass such as wood, grasses and corn. तो आगे चलते हैं कि आगे हमारे पास है Pretreatment of Biomass में हमारे पास दो तरह के मेथड्स होते हैं। कौन कौन से होते हैं? एक होता है PhysicalMethod, दूसरा होता है Chemical Method. ठीक है, और इसी तरह हमारे पास फिजियो Chemical Method भी होता है। अब PhysicalMethod और Chemical Method, हमारे पास जो Chemical Method है ना, Chemical Method में हमारे पास जो आ जाता है वो आता है अल्कलाइन, एसिडिक, Wet Oxidation और ग्रीन सॉल्वेंट। ठीक है, ये हमारे पास चार तरह के जो मेथड हैं ये हमारे पास आते हैं Chemical Method में। और हमारे पास जो फिजिकल Chemical Method है उसमें हमारे पास स्टेम एक्सप्लोजन और एल एस डब्ल्यू आता है। ठीक है, अब ये जो एल एस डब्ल्यू है ये भी, ये भी हम आगे जाके पढ़ेंगे। तो अब अगला हमारा काम है फिजिकल Pretreatment, जो हम सबसे पहले पढ़ने वाले हैं फिजिकल Pretreatment. अब ये देखें ना, यहाँ पे हमारे पास Pretreatment of Biomass में सबसे पहला काम क्या था, PhysicalMethod. ठीक है, अब हम PhysicalMethod में सबसे पहले पढ़ रहे हैं, हमारे पास हमारे पास फिजिकल Pretreatment है। ठीक है, तो अब हम फिजिकल Pretreatment के लिए आगे चलते हैं। हमारे पास क्या आता है फिजिकल Pretreatment? हमारे पास सबसे पहले आता है physical pretreatment involves the breakdown of biomass size and crystallinity by chipping, miling और Grinding. यानी कि हमने क्या करना है, हमने Biomass के साइज को और उसकी क्रिस्टलिनिटी को रिड्यूस करना है, यानी उसकी क्रिस्टलिनिटी खत्म करनी है, उसका साइज रिड्यूस करना है। और ये किसके जरिए होगा? तीन मेथड्स के जरिए होगा। कौन कौन से तीन मेथड्स होंगे हमारे? Chipping, Miling एंड Grinding. ठीक है, ये तीन मेथड्स के जरिए हमने क्या करना है, इसकी क्रिस्टलिनिटी और Biomass साइज को रिड्यूस करना है। और क्या होगा, अगर इसका हमने इसको रिड्यूस करने से, यानी साइज को रिड्यूस करने से और क्रिस्टलिनिटी खत्म करने से हमारे जो है Biomass के ऊपर क्या इफेक्ट होगा कि हमारे पास इंप्रूव्ड हाइड्रोलिसिस होगी, results due to reduction in the crystallinity. हमारे पास अच्छी हाइड्रोलिसिस होगी, इंप्रूव्ड हाइड्रोलिसिस होगी, क्योंकि हमारे पास क्रिस्टलिनिटी कम हो हो चुकी होगी। ठीक है, और हमने कहा जो हमारे पास साइज ऑफ नॉर्मल पार्टिकल होता है, यानी हमारा जो Biomass होता है ना, उसके जो नॉर्मल पार्टिकल्स होते हैं उनका साइज होता है टेन टू फिफ्टी मिलीमीटर। ठीक है, और जब हम उसकी Chipping करते हैं तो Chipping करने के बाद उसका साइज कितना रहता है, टेन टू थर्टी मिलीमीटर रह जाता है उसका साइज। ठीक है, और zero point two to two millimetre उसका साइज आ जाता है जब हम उसकी Miling या Grinding कर देते हैं। ठीक है, यानी कि अब उसका साइज बहुत ही छोटा हो जाता है, जीरो पॉइंट टू से टू मिलीमीटर। हमारे पास स्टार्टिंग में साइज कितना होता है, टेन टू फिफ्टी मिलीमीटर, और बाद में कितना रहता है, zero point two to two millimetre उसका साइज रह जाता है। और अगर हम इसकी फर्दर रिडक्शन करेंगे तो हमारे पास फर्दर रिडक्शन से उसका साइज कितना रहता है, फोर्टी मैश। फोर्टी मैश मतलब zero point zero zero four millimetre उसका साइज रह जाता है सिर्फ। ठीक है, और लेकिन हमने कहा कि हमारा जो आ, होता है ना 0.2 से 2 मिलीमीटर जो हमारे पास लास्ट टाइम साइज ऑब्टेन हुआ था, ये तकरीबन बेहतर ही होता है हमारे पास फिजिकल Pretreatment के लिए, क्योंकि अगर हम इससे भी ज़्यादा छोटा साइज करें लाइक 40 मैश या zero point zero double zero four millimetre अगर हम कर देते हैं उसका पार्टिकल साइज, तो इससे हमारे ऊपर हमारा जो होता है रेट के ऊपर और Biomass के हाइड्रोलिसिस के ऊपर बहुत कम ही फर्क पड़ता है, कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि ऑलरेडी पार्टिकल साइज बहुत छोटा हो चुका होता है, तो उससे भी ज़्यादा छोटा करने से कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता हमारे जो आ, होती है रेट पे और Biomass हाइड्रोलिसिस पे। ठीक है, अब क्वेश्चन ये है कि हमें कितनी एनर्जी चाहिए होगी फिजिकल Pretreatment में, तो वो सारा डिपेंड करता है किस चीज़ पे डिपेंड करता है, are dependent on the final particle size पे, यानी जितना छोटा साइज होगा हमें उतनी ही कम एनर्जी चाहिए होगी। और रिडक्शन इन क्रिस्टलिटी, क्रिस्टलिनिटी कि हमारे पास जितनी जो है, हमारे पास जो Pretreatment, जो हमारे पास Biomass है उसका क्रिस्टल स्ट्रक्चर जितना कम होगा, उसका पार्टिकल साइज जितना छोटा होगा, उतना ही उसको तोड़ने के लिए हमें एनर्जी कम चाहिए होगी, ठीक है। और अगली बात यह है कि हमारे पास जो रिक्वायर्ड एनर्जी होती है वो हमेशा ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर टू थियोरेटिकल एनर्जी। आपको पता है कि हमारे पास कोई भी एक्सपेरिमेंट ऐसा नहीं है कि जो हम थियोरेटिकली कैलकुलेट करें और हमारा एक्चुअल भी उतना ही आए। तो हमारे पास जो थियोरेटिकल एनर्जी होती है वो हमें जब हम कैलकुलेट करते हैं तो वो कम होती है, लेकिन जब हमें चाहिए होती है तो हमें ज़्यादा एनर्जी चाहिए होगी, क्योंकि काफ़ी सारी एनर्जी हमारी लॉस हो जाती है, लाइक एस्केप हो जाती है, कुछ हीट बन के एस्केप हो जाती है, कुछ इधर उधर मतलब एस्केप हो जाती है, ठीक है। और इसके अलावा हमने कहा ये मेथड जो होता है बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है ये वाला मेथड, ठीक है। और ये ज़ाहिर बात है अगर एक्सपेंसिव है तो हम इसको फुल स्केल प्रोसेस में भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो चलें अब हम मूव ऑन करते हैं Chemical Pretreatment की तरफ। अब Chemical Pretreatment में हमारे पास सबसे पहली Pretreatment जो आती है वो है Alkaline Pretreatment. Alkaline Pretreatment क्या होती है? इसमें होता है यूज ऑफ बेसिस। हम बेसिस का इस्तेमाल करते हैं। बेसिस हम कौन से लेते हैं? Sodium hydroxide, potassium hydroxide, calcium hydroxide या फिर एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। इस ये वाली हम बेसिस ले सकते हैं Alkaline Pretreatment में। Alkaline Pretreatment में क्या होता है? It causes the swelling of biomass, ठीक है। ये क्या करता है? ये हमारे Biomass को स्वेल करता है, स्वेल, स्वेल करवाता है Biomass को। अब स्वेल करने से क्या होगा कि जब हमारा Biomass स्वेल होता है तो उसके अंदर degradation of ester glycosidic chains, यानी कि उसके अंदर ग्लाइकोसिडिक चेन्स टूटती हैं और उसके अंदर जो एस्टर होता है उसकी डिग्रेडेशन, एस्टर, एस्टर जो स्ट्रक्चर होता है ना उसके अंदर वो ब्रेकअप होता है और एज अ रिजल्ट क्या होता है हमारे पास पॉलीमराइजेशन डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। अब देखें ना हमारे पास जो ग्लाइकोसिडिक जो हमारे पास ग्लाइकोसिडिक चेन्स होती हैं वो कौन सी चेन्स होती हैं? ग्लाइकोसिडिक चेन्स वो चेन्स होती हैं जो हमारे दो ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स को आपस में जोड़ रही होती हैं, ठीक है। इसी तरह जुड़ते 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 एक बहुत बड़ी सारी चेन बनी होती है, यानी बहुत बड़ा सारा एक पॉलीमर बना होता है। तो हमारे पास जब ग्लाइकोसिडिक चेन टूटेगी तो जाहिर बात है हमारे पास पॉलीमराइजेशन क्या होगी, ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी, ठीक है। और इसी तरह हमारे पास सेलुलोज की क्रिस्टलिनिटी भी कम करते हैं ये जो Alkaline Pretreatment होती है। इसके अलावा हमने कहा कि हमारे पास linkage between lignin and other carbohydrates fraction is broken, यानी कि हमारे पास पॉलीमराइजेशन भी कम होगी, हमारे पास क्रिस्टलिनिटी भी कम होगी, और इसके अलावा हमारे पास लिग्निन और जो दूसरे कार्बोहाइड्रेट फ्रैक्शन होते हैं उनके दरमियान में जो लिंकेज होती है, देखिए ना हमारे पास जो लिग्निन और जो कार्बोहाइड्रेट फ्रैक्शन हैं दूसरे, उनके दरमियान में जो लिंकेज होती है वो भी ब्रेक ब्रोकन होती है, यानी वो भी ब्रेक की जाती है। और जब वो ब्रेक होती है तो क्या होता है, हमारे पास जो सेलुलोज होता है वो ज़्यादा एक्सेसिबल हो जाता है, ठीक है। अब ये वाली जो लाइन है जिसमें हमने कहा है कि linkage between the lignin and other carbohydrates, जो ये वाली लाइन हमने पढ़ी है, हमने अब मैं इस लाइन को आपको एक्सप्लेन करता हूँ अगली स्लाइड से। देखें कि हमारे पास ये जो है लिग्निन, लिग्निन कहाँ पे है? लिग्निन कवरिंग कर रहा है, ठीक है। लिग्निन क्या कर रहा है? कवरिंग कर रहा है। और सेलुलोज कहाँ प्रेजेंट है? सेलुलोज अंदर प्रेजेंट है। ये देखिए सेलुलोज जो है वो अंदर प्रेजेंट है और जो हमारा लिग्निन है वो कवरिंग कर रहा है। तो अगर हमारा लिग्निन टूट जाएगा तो जाहिर बात है सेलुलोज हमारा ज़्यादा एक्सपोज हो जाएगा ना।
तो अब ये देखिए इनकी लाइन भी आके वापस पढ़ लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि हमारे पास जो लिंकेज है, linkage between the lignin and other carbohydrate fractions are broken, ठीक है। जब लिंकेज ब्रेक की जाएगी तो हमारे पास जो सेलुलोज है वो ज़्यादा एक्सेसिबल हो जाएगा, यानी हमारा जो अंदर कार्बोहाइड्रेट कंटेंट है वो ज़्यादा एक्सेसिबल हो जाएगा। किसके किसके लिए ज़्यादा एक्सेसिबल होगा? हमारे एंजाइम के लिए ज़्यादा एक्सेसिबल होगा, ताकि उसके ऊपर अच्छी तरह से एक्ट कर सकें। और इसके अलावा हमारे पास क्या है कि N A O H helps in disrupting the lignin structure. अब एन ए ओ एच का क्या काम होता है? एन ए ओ एच का जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड, जाहिर बात है हम अल्कलाइन Pretreatment करवा रहे हैं ना, तो अल्कलाइन Pretreatment में हमने किसका इस्तेमाल करना है? सोडियम हाइड्रोक्साइड का इस्तेमाल करना है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या करती है? Sodium hydroxide helps in disrupting the lignin structure. Sodium hydroxide lignin structure को तोड़ती है and increasing the accessibility of enzyme to cellulose and hemicellulose. और क्या होता है कि जब हमारा लिग्निन टूट जाता है तो हमारे जो एंजाइम होते हैं सेलुलोज और हेमिसेलुलोज के ऊपर अच्छी तरह से एक्ट कर सकते हैं। अब अगली बात है हमारे पास corn stover, switch grass, wheat and rice straw are used as lignocellulose biomass feedstock. तो हमारे पास जो कॉर्न स्टोवर वगैरह जो है ये हमारे लिग्नोसेलुलोजिक Biomass यानी फीड स्टॉक के तौर पर यूज है। हमारे रॉ मटेरियल जो है यानी जो हम चीज़ें लेते हैं जिनको जिनकी हम Alkaline Pretreatment करानी है तो वो हमारी यही हो सकती हैं। तो हम अगली स्लाइड पे मूव ऑन करते हैं, तो जो हमें कहती है Acid Pretreatment. अब ठीक ठीक है, हमने क्या पढ़ लिया? हमने सबसे पहले Physical Pretreatment पढ़ी, ठीक है। Physical Pretreatment में हमने पढ़ा था कि जिस तरह हमने साइज़ को रिड्यूस किया, साइज़ को रिड्यूस करने के बाद हमने आ, मतलब बिल्कुल साइज़ को रिड्यूस करते गए करते गए करते गए एंड में आके हमारे पास 0.004 मिलीमीटर का साइज़ बच गया, ठीक है। और किसके जरिए रिड्यूस किया था? Chipping, Miling वगैरह के जरिए, ठीक है। और जो हमारे पास अगला मेथड था वो था Alkaline Pretreatment. ChemicalPretreatment जो हमने सबसे पहला मेथड पढ़ा वो था Alkaline Pretreatment. और Alkaline Pretreatment में हमने क्या किया, हमने बेसिस का इस्तेमाल किया sodium hydroxide, calcium hydroxide, aluminium hydroxide वगैरह का, जिसने क्या किया हमारे पास Biomass की स्वेलिंग करवाई, ठीक है, जिसने क्या किया Biomass की स्वेलिंग करवाई। और उसके बाद Biomass की स्वेलिंग से क्या हुआ कि हमारे पास डिग्रेडेशन हुई और पॉलीमराइजेशन जो थी वो भी खत्म हुई और क्रिस्टलिनिटी भी खत्म हुई, ठीक है। और जब लिग्निन टूट गया तो लिग्निन टूट के अंदर वाला स्ट्रक्चर विजिबल हो गया, ठीक है, जो हमने मैंने आगे वाली स्लाइड से दिखाया था, ठीक है, अंदर वाला स्ट्रक्चर विजिबल हो गया जिसके ऊपर एंजाइम ने इजीली काम कर लिया और हमारा काम हो गया। उसके बाद हमारे पास Acid Treatment है। तो हमारे पास Acid Pretreatment में क्या होता है? Acid Pretreatment में हमने dilute solutions of H two S O four H C L, H two S O four H C L और एच टू पी ओ फोर इनके डाइल्यूट सॉल्यूशंस का इस्तेमाल करना है। और ये क्या करेंगे, हमारे पास जो एसिड्स होंगे, एसिड्स ने डिसरप्शन करनी है। किसकी डिसरप्शन करनी है? लिग्नोसेलुलोजिक मटेरियल की डिसरप्शन कर देनी है, यानी कि इन्होंने लिग्नोसेलुलोजिक मटेरियल को तोड़ना है। अब देखें हमारे पास क्या करते हैं, क्या करते हैं, causes the removal of hemicellulose, ये हेमिसेलुलोज को रिमूव कर देंगे, ठीक है। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि used in the process for fractionating components of biomass. और इसके अलावा क्या होगा, हमारे पास जो होगी ये Biomass की कंपोनेंट्स की फ्रैक्शनेटिंग करेंगे, यानी Biomass के कंपोनेंट्स को तोड़ देंगे ये, ठीक है। यानी हमारे पास जो एसिड क्या काम कर रहा है, एसिड रिमूवल ऑफ हेमिसेलुलोज कर रहा है, Biomass के कंपोनेंट्स को तोड़ रहा है। तो यहाँ पे अब नीचे देखें कि हमारे पास जो Acid Pretreatment है वो क्या करता है, रिमूवल ऑफ हेमिसेलुलोज, ठीक है। हम हमने जो Biomass लिया, हमने सबसे पहले Biomass को करवाई एसिड ट्रीटमेंट। एसिड ट्रीटमेंट में क्या करवाया, रिमूवल ऑफ हेमिसेलुलोज करवा दिया। और जब हमने उसकी Alkaline Pretreatment करवाई तो Alkaline Pretreatment में हमने पढ़ा था कि Alkaline Pretreatment क्या करती है, ये रिमूवल ऑफ लिग्निन करती है, ठीक है। जब हमारे पास हेमिसेलुलोज भी रिमूव हो गया, लिग्निन भी रिमूव हो गया, तो हमारे पास रिजल्ट में क्या आएगा, प्योर सेलुलोज, ठीक है। यानी acid treatment followed by alkaline treatment अगर हम करेंगे तो हमारे पास प्योर सेलुलोज ऑब्टेन हो जाएगा।
और उसके बाद हमने कहा concentrated acids are not prefer because they are corrosive. तो हम कंसनट्रेटेड एसिड इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि वो बिल्कुल स्ट्रक्चर को तोड़ फोड़ देंगे, ठीक है। हम इसमें क्या करते हैं, हम जो डाइल्यूट सोल्यूशन ऑफ एसिड इस्तेमाल करें, हमने पहले स्लाइड मैंने इस स्लाइड के स्टार्ट में पढ़ा था। अच्छा, तो हमारे पास जो वेट ऑक्सीडेशन मेथड होता है इसमें क्या है कि हमने ऑक्सीडेशन करवानी है और वेट मतलब वाटर की प्रेजेंस में, यानी कि हमारे पास जो ऑक्सीडेशन होगी वो वाटर की प्रेजेंस में होगी। तो हमारे पास इसमें क्या होना है, हमने जो वेट ऑक्सीडेशन मेथड होता है ये ऑक्सीजन का इस्तेमाल करता है और ऑक्सीजन क्या काम करती है, ऑक्सीजन ऑक्सीडाइजर का काम करती है, यानी वो ऑक्सीडाइज करती है, ठीक है। यानी जो ऑक्सीजन है it act as an oxidizer for the compounds dissolved in water, यानी कि पानी के अंदर जो कंपाउंड होते हैं, यानी कि हमारे पास जो पानी होता है उसके अंदर जो कंपाउंड्स होते हैं उनके लिए एज एन ऑक्सीडाइजर काम करती है। अच्छा, हमारे पास सबसे पहला काम क्या है, स्टेप वन। स्टेप वन हमने क्या करना है, हमने ड्रिलिंग एंड Miling करनी है। ड्रिलिंग एंड Miling किसकी करनी है, हमने ड्रिलिंग एंड Miling, एक सेकंड, हमने ड्रिलिंग और Miling किसकी करनी है, हमने ड्रिलिंग एंड Miling लिग्नोसेलुलोज की करनी है, ठीक है। जब हमने ड्रिलिंग और Miling की लिग्नोसेलुलोज की तो क्या हुआ, हमारा लिग्नोसेलुलोज ब्रेकअप होकर छोटे छोटे पार्टिकल्स में तब्दील हो गया। टू मिलीमीटर के पार्टिकल्स में हमारे पास जो लिग्नोसेलुलोज है वो तब्दील हो चुका है। जब हमारे पास अब अगला स्टेप क्या है, हमारे पास addition of water in ratio of one litre water to six gram biomass, यानी कि अगर हमारे पास सिक्स ग्राम Biomass है तो उसके अंदर हमने वन लीटर वाटर ऐड करना है। नेक्स्ट स्टेप हमारे पास क्या होगा, एडिशन ऑफ सोडियम कार्बोनेट, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप हमने क्या करना है, एडिशन ऑफ सोडियम कार्बोनेट करनी है, ताकि इसका काम क्या होगा, इसका काम है reduce the production of by products, हम ये बाई प्रोडक्ट्स बनने नहीं देगा सोडियम कार्बोनेट, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा स्टेप थ्री है, जिसके अंदर हमने क्या करना है, एयर को पंप करना है। Air is pumped in vessel until the pressure of twelve bar is reached. हमने ट्वेल्व बार प्रेशर रीच करना है एयर को पंप करके, और ये सब कुछ हमारा वन नाइंटी फाइव डिग्री सी पे परफॉर्म होना है, और इस पर टाइम कितना लगना है, टेन टू ट्वेंटी मिनट्स। अब मैं इसको ओवरऑल बताता हूँ इसमें हमने हमने करना क्या है। सबसे पहले जो हमारा पहला स्टेप है, पहले स्टेप में हमने ड्रिलिंग एंड Miling करके लिग्नोसेलुलोज को छोटे छोटे पार्टिकल्स में तब्दील कर देना है। जब हमारा लिग्नोसेलुलोज छोटे छोटे पार्टिकल में तब्दील हो गया, नेक्स्ट काम हमने क्या करना है, हमने सिक्स ग्राम Biomass में वन लीटर पानी ऐड करना है, ठीक है। उसके बाद हमने अगला काम क्या करना है, सोडियम कार्बोनेट ऐड करना है, ठीक है। N A two C O three जो है ना हमारे पास सोडियम कार्बोनेट, वो हमने ऐड करना है। तो सोडियम कार्बोनेट का काम क्या होगा, वो बाई प्रोडक्ट नहीं बनने देगा, ठीक है। अब हमारे पास स्टेप थ्री क्या होगा, स्टेप थ्री में अब वही वाला जो था, जिसके वही वाला पानी जिसके अंदर सिक्स ग्राम Biomass था, उसी के अंदर हमने एयर को पंप करना है, ठीक है। हमने क्या किया, हमने एयर को पंप किया और इतना पंप करना है कि हमारा जो प्रेशर है वो कितना अचीव हो जाए, ट्वेल्व बार का प्रेशर हमारे पास अचीव हो जाए, ठीक है। और फिर क्या होगा, हमने जो ये सारा जो काम है वन नाइंटी फाइव डिग्री सी पे करना है और हमारे पास टेन टू ट्वेंटी मिनट्स तक के लिए हमने ये जो टेम्परेचर है इसको मेंटेन करना है, ठीक है। और हमारा अगला काम क्या होगा, this method is used for wheat straw, sugar cane, bagasse, peanuts, rye, canola और फाबा बीन्स, यानी कि हमारे पास ये मेथड इन चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है। अगला काम हमारा क्या है, अगला काम हमारे पास वेट ऑक्सीडेशन के बाद है Green Solvents. तो Green Solvents क्या होते हैं? Green Solvents बेसिकली ऐसे लिक्विड्स होते हैं जो कि इन्वायरमेंटल फ्रेंडली होते हैं।
जो हमारे ग्रीन सॉल्वेंट्स होते हैं ना, उनके अंदर हमारे आयोनिक लिक्विड्स इन्वॉल्व होते हैं। Use of ionic liquids due to its ability to dissolve variety of biomass. हमने इसमें क्या करना है, आयोनिक लिक्विड्स का इस्तेमाल करना है, क्योंकि जो हमारे आयोनिक लिक्विड्स होते हैं वो वैरायटी ऑफ Biomass को डिसॉल्व कर सकते हैं। Include salt having small anion and large cation. इसमें क्या होता है, हमारे पास ऐसे सॉल्ट्स इंक्लूड होते हैं जिनके स्मॉल अनायंस हो और लार्ज ऑर्गेनिक कटायन हो, ठीक है। और दूसरी बात क्या है कि ये लिक्विड एट रूम टेम्परेचर हो और इनका लो वेपर प्रेशर हो। यानी कि हमारे पास जो ग्रीन सॉल्वेंट होते हैं वो क्या होते हैं, उनके पास स्मॉल अनायन और लार्ज कटायन होता है, और उसके बाद हमारे पास क्या होगा, लिक्विड होंगे रूम टेम्परेचर पे और उनका वेपर प्रेशर भी क्या होगा, लो होगा। सिंस, और हमने अगली बात की कि हमारे पास जो होते हैं आयोनिक लिक्विड्स ये रिकवरेबल होते हैं। क्या होते हैं ये, रिकवरेबल होते हैं। क्यों रिकवरेबल होते हैं? क्योंकि हमारे पॉजिटिव नेगेटिव आयंस अलग होंगे, वापस जुड़ जाएंगे, तो हमारे पास कोई, आ, मतलब कि रिकवरेबल हो जाते हैं ना, ये, ये यूज अप नहीं होते, कंज्यूम नहीं होते। And no toxic substances are formed, और ये कोई टॉक्सिक सब्सटेंस भी नहीं बता, बनाते, ठीक है। इसलिए हमने इनको नाम दे दिया ग्रीन सॉल्वेंट्स, यानी कि इन्वायरमेंटल फ्रेंडली सॉल्वेंट्स। अच्छा, तो बेसिकली क्या होता है, हमारे पास जो अनायन होते हैं ना आयनिक लिक्विड के, वो हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेते हैं सेलुलोज के साथ। जब वो सेलुलोज के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाते हैं तो वो क्या करते हैं, वो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर सेलुलोज का तोड़ देते हैं, और इसी तरह जो हमारा सेलुलोज होता है मोर एक्सेसिबल हो जाता है। अगली बात यह है कि हमारे पास जो Biomass होता है is then reprecipitated by the addition of water. जब हम वाटर को ऐड करते हैं तो हमारा Biomass जो होता है रिप्रेसिपिटेट हो जाता है। और इसमें हमारे पास क्या होता है, स्ट्रक्चर ऑफ हेमिसेलुलोज और लिग्निन होता है अनअल्टर्ड रहता है, ठीक है। यानी हमारे पास जो बेसिकली इसमें टारगेट होता है वो सेलुलोज टारगेट होता है, जो हमारा हेमिसेलुलोज और लिग्निन होता है वो अनअल्टर्ड रह जाता है।
तो ये थी आज की हमारी वीडियो। लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Liquid hot water and steam explosion हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्क्राइब करेंगे। Thank you, अल्लाह हाफिज़।